हाय एवरीवन, और आप सब कैसे हैं? I hope you all are fine. आज की रेसिपी है उड़द-राजमा की दाल। बहुत ही बढ़िया, जो sabut urad होते हैं और राजमा होते हैं, chitra rajma, दोनों को मिलाकर बहुत ही डिलीशियस दाल बनती है। और ये दाल किसी भी चीज़ के साथ खाई जा सकती है, चावल, रोटी, ठीक है, ऐसे ही खा लो <laughs> बहुत बढ़िया लगती है। और पंजाबियों की तो बहुत फेवरेट होती है दाल। दाल मखनी तो नहीं कह सकते, इसे दाल तड़का कह सकते हैं। आ, उड़द की दाल और राजमा मिक्स तड़के वाली। सारी डिटेल रेसिपी मैंने आपको स्क्रीन पे दे दी है, आप इसके अकॉर्डिंग सारी चीज़ें डाल लेना। और ये मैंने ना उड़द और राजमा दोनों को मिलाकर अच्छे से वॉश कर लिया है, दो तीन बार रगड़ रगड़ कर। और उसके बाद मैंने इसमें इससे तीन से चार गुना पानी ऐड कर दिया है और इसमें डाल दिया हल्दी, नमक, हल्दी और नमक। और अब मैं इसमें कुछ खड़े मसाले ऐड करूँगी। इस दाल में खड़े मसालों का टेस्ट तो बहुत बढ़िया आता है, गजब एकदम फर्स्ट क्लास टेस्ट आता है। ये मैंने बे लीफ ऐड कर दी है, तेज़ पत्ता जिसे कहते हैं, और ये छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा है, ये ऐड कर दिया है। इस तरीके से भी दाल अच्छी लगती है। अगर आप उबलने में ही सारे खड़े मसाले डाल दो ना तो वो भी बहुत बढ़िया लगती है। वैसे तो हम कई बार क्या करते हैं, हम तड़के में डालते हैं मसाले। और यहाँ मैंने डाल दी हैं लौंग, लेकिन तड़के में भी डाल देते हैं तो क्या होता है, उससे भी अच्छा रहता है, वो भी ठीक है। लेकिन अगर आप ऐसे ही उबलने में डाल दो ना खड़े मसाले सारे, ये ग्रीन चिली डाल दी और ये लहसुन और अदरक ये भी डाल दिया इसके अंदर। और अब हम इसे कम से कम गलने तक, मतलब कि चार से पाँच सीटी हम इसे लगाएंगे लो मीडियम फ्लेम पर, और ये बहुत अच्छे से गल जानी चाहिए जब तक हमें इसे सीटी लगानी है, ठीक है। तो अगर आप उबलने में मसाले डाल देते हो तो उनका फ्लेवर और ज़्यादा बढ़िया आता है, खड़े मसाले। तो बस अब मेरी दाल यहाँ पे गल चुकी है सारी, और ये मैं उसमें तड़का लगा रही हूँ। चार से पाँच टेबल स्पून मैंने ऑयल, जीरा डाल दिया उसके अंदर एक चम्मच, और ये प्याज चॉप कर लिए, दो प्याज हैं ये, दो टमाटर हैं। पहले प्याज को भूनेंगे बहुत अच्छे से, क्योंकि हमें प्याज का मीठापन ख़त्म करना है इसमें, हमें इसलिए थोड़ा इसे गोल्डन ब्राउन तक भूनेंगे, थोड़ा भूनेंगे इसको, हल्का सा नमक डाल देंगे। और सारी कुकिंग हमें लो मीडियम फ्लेम पर करनी है। देखो प्याज थोड़ी सी ना हो गई ट्रांसपेरेंट जैसी। बस अब हम यहाँ ऐड कर देंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च मैंने उबलने में भी डाली है, ये बात भी ध्यान रखना। अपने अकॉर्डिंग आप हरी मिर्च कम ज़्यादा कर सकते हो। लहसुन भी डाल दिया है थोड़ा सा, उसमें डाल दिया था और थोड़ा सा यहाँ पे डाल दिया है। दोनों के फ्लेवर आएंगे फिर उबलने के भी और तड़के के भी, है ना। <laughs> तो यहाँ पर ऐड कर दिया मैंने टमाटर, और टमाटर में ऐड करते ही यहाँ पे मैं थोड़ा सा नमक ऐड कर दूँगी ताकि टमाटर इजीली गल जाए। ठीक है, देखो अभी टमाटर थोड़ा थोड़ा गलना शुरू हो गया है। हमने फ्लेम अभी भी लो मीडियम ही रख रखी है, हल्का सा मैंने नमक डाल दिया है ताकि टमाटर थोड़ा सा जल्दी गल जाएगा। और मसाला, ये देखो दाल बिल्कुल बढ़िया से एकदम गल गई है और एकदम बढ़िया कंसिस्टेंसी पे आ गई है। पानी अगर आपको उस समय कम लगे तो आप बाद में भी और पानी ऐड कर सकते हो और इस कंसिस्टेंसी तक ला सकते हो दाल को। ठीक है, ये देखो ये वाली कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। बस इधर हमारा तड़का तैयार हो रहा है फटाफट। इन टमाटर को थोड़ा सा ना पीस देंगे इसी तरीके से करछी से। ये सॉफ्ट तो हो गए हैं, बस थोड़ा सा कूट देंगे ऐसे ही। ये थोड़ा सॉफ्ट हो गए हैं, पीस देंगे। तो थोड़े थोड़े मोटे मोटे चंक्स आते हैं ना जब दाल में खाने में, तो बहुत बढ़िया लगता है। यहाँ ऐड कर दी है रेड चिली पाउडर, सूखा धनिया, हल्की सी हल्दी भी ऐड कर दी है और थोड़ी सी ना इससे मसाले में और ज़्यादा जो शाइनिंग सी आ जाएगी। थोड़ा सा नमक डाल दिया है मैंने। पहले दाल में नमक टेस्ट कर लेना क्योंकि दाल में हमने सिर्फ आधा चम्मच ही डाला था। यहाँ ऐड कर दिया मैंने मैंगो पाउडर, खटाई। अगर आपके टमाटर ज़्यादा खट्टे हों तो खटाई ऐड मत करना। थोड़ा सा गरम मसाला आधी चम्मच। यहाँ हमने सारे मसाले ऐड कर दिए। अब इन मसालों को भी हल्का सा हमने एक सेकंड के लिए भूनना है सिर्फ इस तरीके से, और बस सारा तड़का हम दाल के अंदर ऐड कर देंगे। देख रहे हो ना कितना बढ़िया तड़का बना है और एकदम मज़ेदार यमी डिलीशियस तड़का, और इतनी डिलीशियस दाल है कि बस माउथ वाटरिंग। बनाइएगा ज़रूर और बताइएगा मुझे ज़रूर अपने कमेंट करके कि आपने दाल बनाई तो फ्रेंड्स एंड फैमिली ने क्या रिएक्शन दिया और कैसी दाल बनी, और बहुत ही अच्छी बनेगी। मुझे पता है आपको तारीफ़ें बहुत ज़्यादा मिलने वाली हैं। <laughs> इस रेसिपी को ज़रूर फॉलो कीजिएगा और बहुत बढ़िया रेसिपी है। आ रहा है ना मुंह में पानी। <laughs> ये ऊपर से मैंने तड़का बना के डाल दिया है इसमें, और देसी घी का, देसी घी में थोड़ी सी कश्मीरी रेड चिली और हल्का सा हींग डाल के और थोड़ा सा जीरा डाल के तड़का बना दिया और ऊपर से ये ऐड कर दिया है दाल के ऊपर।
बहुत बढ़िया लग रहा है ना एकदम। हम्म, मुँह में पानी आ रहा है मेरे तो दोबारा से। खाते समय आप चावल के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ, और चाहो तो थोड़ा सा नींबू ऐड कर सकते हैं इसमें, अगर आपको अच्छा लगता है तो डाइजेशन में भी थोड़ा हेल्प करता है। ऊपर से गार्निशिंग कर दी है ग्रीन चिली के साथ। Thanks for watching. चलिए मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट रेसिपी की वीडियो में। Till then bye bye, take care.